Yemen के Houthi ने लाल सागर में 21 अगस्त 2024 को ग्रीक झंडे वाले सोयूनियन क्रूड ऑयल टैंकर पर शुरुआती हमला किया था। इसके बाद अगले दिन भी Houthi ने इस जहाज पर कई मिसाइलें बरसाई थी, जिसकी वजह से इस जहाज में आग लग गई थी और करीब एक हफ्ते तक इस जहाज के कई हिस्सों में आग धधकती रही थी। और इसके बाद Houthi के लड़ाके इस जहाज पर चढ़ गए थे और जहाज पर मौजूद तेल के बैरल्स में बम लगाते हुए 6 धमाके करते हैं, जिसका वीडियो पूरी दुनिया के सामने आया था। लेकिन अब एक बार फिर से Houthi ने एक ऐसा ही हमला किया है। Houthi ने लाल सागर में पनामा के झंडे वाले ब्लू लेगून 1 जहाज पर हमला किया है। Houthi का आरोप है कि यह जहाज प्रतिबंधित फिलिस्तीनी बंदरगाह की तरफ जा रहा था, जिसकी वजह से इस जहाज पर हमला किया गया। Houthi के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल याया सारी ने इसको लेकर एक बयान दिया है, जिसमें उन्होंने इस हमले की पुष्टि की है।
انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه، نفذت القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية نوعية استهدفت سفينة بلو لاغون في البحر الأحمر، وذلك بعدد من الصواريخ المناسبة وعدد من الطائرات المسيرة، وقد أصيبت إصابة مباشرة بفضل الله. استهداف السفينة بعد انتهاك الشركة المالكة لها قرار حظر الدخول إلى موانئ فلسطين المحتلة. نفذت العملية بشكل مشترك بين القوة الصاروخية والقوات البحرية وسلاح الجو المسير.
आपको बता दें कि Houthi ने एक बार फिर से सभी कंपनियों को चेतावनी देते हुए कहा कि जो israel के साथ कारोबार कर रही हैं, अगर उनके किसी जहाज ने घोषित इलाके में घुसने की कोशिश की तो उसके ऊपर हमला किया जाएगा, चाहे वो जहाज कहीं भी जा रहा हो।
تجدد القوات المسلحة اليمنية تحذيراتها لكافة الشركات التي تتعامل مع العدو الإسرائيلي بأن سفنها سوف تتعرض للاستهداف خلال مرورها من منطقة العمليات البحرية المعلن عنها، وبغض النظر عن وجهتها. إن عمليات القوات المسلحة اليمنية مستمرة في الانتصار للشعب الفلسطيني المظلوم ولمقاومته الباسلة حتى وقف العدوان ورفع الحصار عن الشعب الفلسطيني في قطاع غزة.
न्यूज एजेंसी एपी के मुताबिक houthi के हमलों की वजह से लाल सागर से गुजरने वाले 1 ट्रिलियन के सामान की आवाजाही बाधित हुई है, जो हर साल इस रूट से निकलता है। वहीं houthi के इस हमले को लेकर अमेरिकी नौसेना द्वारा संचालित जॉइंट मैरीटाइम इंफॉर्मेशन सेंटर का कहना है कि 2 अगस्त 2024 को houthi ने सबसे पहले 2 बैलिस्टिक मिसाइलें ब्लू लेगून ऑयल टैंकर पर फायर की थी और एक तीसरी मिसाइल जहाज के करीब आकर फट गई थी। जहाज पर सवार चालक दल के सभी सदस्य सुरक्षित हैं। जहाज को मामूली नुकसान होने की खबर है, लेकिन उसे मदद की जरूरत नहीं है। आपको बता दें कि पनामा के झंडे वाला ब्लू लेगून एक गैर सूचित गंतव्य स्थान की तरफ जा रहा था। यह जहाज रूस के उस्त-लुगा बंदरगाह, जो बाल्टिक सागर पर है, वहां से आ रहा था और इस जहाज ने संदेश जारी कर कहा था कि इस पर रूसी मूल का कार्गो है। लेकिन बड़ी बात यह है कि पिछले महीनों में यह जहाज भारत भी आया था। इस जहाज ने भारत की जरूरत के 40% से ज्यादा के तेल की रूस से डिलीवरी की थी और इस जहाज को ग्रीक की एक कंपनी चलाती है। इस जहाज पर हमले को लेकर जॉइंट मैरीटाइम सेंटर का कहना है कि इसकी कंपनी के जैसे दिखने वाले अन्य जहाज हाल ही में israel के बंदरगाह पर आए थे और इसी वजह से हूतियों ने इस जहाज को उन जहाजों जैसा समझकर हमला कर दिया।